बिग बॉस सीजन 14 का टाइटल जीचुकी रूबिना दिलाइक को भला आज कौन नहीं जानता। ये टीवी की उस बहतरिन अदाकारों में सुमार हैं जिनकी अदाकारी के चर्चे टीवी की गलियारों में अक्सर होते ही रहते हैं। हम बात करें रूबिना दिलाइक के जी टीवी के मोस्ट पॉप्लर टीवी शो चोटी बहु की में तो चोटी बहु में रूबिना दिलाइक ने राधिका के किरदार को निभाया था और इस किरदार से फैंस को फुरी तरह से मनमोहित कर दिया था। इसके अलावा रुबिना दिलायक कलश टीवी के मोस्ट पॉपलर टीवी शो सक्ती अस्तित्यों के एहसास की में सौम्या के किर्दार को निभा कर रातो राज सुर्खियां बटोर ली थी और इनके अदाकारी के चर्चे टीवी के गलियारों में काफी सुर्ख्यों में भी रहते हैं लेकिन क्या आप सभी फैन्स दिल्चस बात जानते हैं टीवी की इस भेत्रिन अदाकारा यानि की रुबिना दिलाएक के साथ काम करने के लिए टीवी के पाँच पॉपलर एक्टरेस इच्छुक हैं जियां दोस्तों बिल्कुल ठीक सुना आपने टीवी के पाँच ऐसे एक्टर्स हैं जो रुबिना दिलाएक के साथ काम करना चाते हैं और इसके इच्छा भी जग जाहिर करती हैं ये टीवी एक्टर्स तो आएए आज के इस खात रिपोर्ट में हम आप सी फैंस को उन टीवी एक्टर्स के नाम बताते हैं जो रुबिना दिलाएक के साथ काम करने के लिए बेहदी एक्साइट हैं तो चलिए आज के इस खात वीडियो की शुरुआत करते हैं पहले नमबर से सुरुआत करते हैं और पहले नमबर पर आते हैं हैंसम हंग टीवी एक्टर अरजुन बिजलानी जी हाँ दोस्तो बिलकुल ठीक सुना आपने अरजुन बिजलानी अपने इंटर्विव में ये खुलाता कर चुके हैं वो टीवी की एक्टरेस रुभीन दिलैक के साथ काम करना चाहते हैं और उनके साथ काम करना उनका एक ग्रीम सा है उस बात को कहते हैं नदर आ चुके हैं टीवी के हैंसम हंग अरजुन बिजलानी दूसरे नमबर पर आते हैं चॉकलेटी बॉय बरुन सोपती जी हां दोस्तों वरुन सोपती को हम आपको दिलचल बात बता दे दोस्तों वरुन सोपती को कलश टीवी के मोस्ट पॉप्लर टीवी शो सक्ती अस्तित्व के एहसास की में हर्मन के किरदार को निभाने का सुनहरा मौका मिला था और ये offer वरुन सोपती को दिया गया था लेकिन वरुन सोपती उनी दिनों अपने वेज स्रीज में बीजी रहने की वज़़ से उन्होंने इस किर्दार को ठुकरा दिया और रुबिना दिलायक के साथ काम करने के मौकर को गवा दिया लेकिन वरूर सोप्ती ने भी एक इंटर्विव में ये खुला सा किया था कि वो रूबिना दिलायक के साथ काम करना चाहते हैं अगले आते हैं बेहदी पॉपलर टीवी अक्टर पार संथान जिया दोस्तों पार संथान भी ये इच्छा जग जाहिर कर चुके हैं वोट की टीवी की इस हसीना यानि की रूबिना दिलायक के साथ काम करना चाहते हैं क्योंकि वो उनके अदाकारी के काफी जादा दिवाने हैं इस वज़े से पार संथान रूबिना दिलायक के साथ काम करना चाहते हैं और वो उनका सुनहरा सपना है वैल ये देदना दिल्चस होगा कि उनका ये सपना कब पुरा होता है अगले आते हैं हैंसम हंग टीवी एक्टर और नागिन तीन में अपने अदाकारी के जल्वे बिखेर चुके टीवी एक्टर पर्लवी पूरी जिहां दोस्तों पर्लवी पूरी ने एक इंटर्वी में ये संसनी खेज खुलासा किया था कि वो रूबिना दिलाएक के साथ काम करना चाते हैं और कई दफा तो इनके बारे में बात भी कर चुके हैं मीडिया रिपोर्ट में हम आपको बता दे दोस्तों कि दिल्चस बात ये है कि पर्लवी पूरी की फेवरेट एक्टरस है रूबिना दिलाएक और पर्लवी पूरी की दिली तमन्ना है कि वो रूबिना दिलाएक के साथ काम करना चाते हैं और आखरी नाम जिनका आता है यानि कि नंबर 5 पर जो अदाकारा आते हैं वो हैं हैंसम हंग TV अक्टर जैन इमाम जिहां दोस्तो आपने बिल्कुल ठीक सुना जैन इमाम भी रुबिना दिलाइक के साथ काम करना चाहते हैं इस बात पर जगजाहिर कर चुके हैं अक्सर वो मीडिया रिपोर्ट के सामने और कहा तो ये भी जाता है कि जैन इमाम को रुबिना दिलाइक के साथ एक वेज सीरीज भी ओफर हुआ है और वो वेज सीरीज है एल्टी बालाजी का जिहां दोस्तो एकना कपूर जैन इमाम और रुबिना दिलाइक को लेकर एक वेज सीरीज बनाने की विचार कर रही है हाला कि इस बात पर खिकनी सच चाही है फिलाल तो इसमें कुछ नहीं कहा साकता लेकिन जैन इमाम भी ये जग जाहिर कर चुके हैं कि वो रुबिना दिलाइक के साथ काम करना चाहते हैं और वो उनकी दिली हसरत है वेल दोस्तो ये हैं 5 टीवी अक्टर्स जो रुबिना दिलाइक के साथ काम करना चाहते हैं वेल इन पाचो टीवी एक्टर्स में से आप किस एक्टर्स को रिभूदना दिनायक के साथ छोटे परदे के साथ साथ बड़े परदे में भी देखना चाहते हैं प्लीज हमें अपने कमेंट के तुरू जरूर बता हैं इसके साथ ही दोस्तों अगर आज का ये वीडियो अगर आप से फैंस को पसंद आया हो तो इस वीडियो के नीचे एक लाइक एक कमेंट और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शियर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें तक तक के लिए बने रहे हमारे न्यूस चैनल के साथ क्यूक टीवी न्यूस की रिपोर्ट